एक माह एक अभिनेत्री कर दो कर दो कर दो दो कर दोगर है एक सिंगर और एक डांसर लग जागले के फिर हसी रात हो नहो शाय फिर इस जनम में मुलाकात हो नहो सासबो और बेटियां आपको ऐसी कलाकार से मिलाने वाला है जो यह सारे रोल निभाती है और इनका नाम है गुनगुन उपरारी पर मौनसुन के मौसम में देखिये कैसे गुनगुना रही है गुनगुन खर को सजा रही है मौम बत्यों से और गोल्डन और वुड डेकॉर से अपनी बेटी का देती है साथ खुद को रखती है जोगा और एक्सेसाइज से फिट रसोई के काम में है नमबर वान लेकिन साथ-साथ खुद भी डखती है बिलकुल लड़की ब्योड़िफुल पर यही तो है आज की नारी सासबो और बेटिया आजाब की मुलाकात करा रहा है अभिनेत्री गुन-गुन उपरारी से जिनने आप देख रहे हैं परम अफ्तारशी किष्णा में बतौर ये शोदा की रूप में लेकिन रियर लाइफ में गुन-गुन है सूपर मॉम जो मम्मी होने के साथ-साथ एक होम मेकर हैं लेकिन कही न कहीं उनके अंदर छुपी है एक लड़की जो बारिश की बूदों को देखकर हो जाती है मस्त गिटार पे गाने बचाती है सुबह-सुबह करती है एक्सरसाइ कैसा है गुन-गुन का घर? क्या हैं गुन-गुन की होबीज? पै ये सब जानने के नाज करेंगे एक घर वाला डे आउट तो सीधा चलते हैं गुन-गुन के घर पर बजाते हैं उनके घर की गंटे और उड़्े कहते हैं गूड़मौनिंग कि है लagn rope इस आब घर के फिर दरौजे पर सजी हुई पेंटिंग जिए इनके compartir दरौजे पर पेंटिंग इनकी आंगे आप चूल नाम लिखे हुए अच्छे नहीं लगते हैं दर्वाजे पे, so I gifted him this, and this is very unique, as you can see, and please come. बै, गुन-गुन के घर में दाखिल होते ही, हमारी नजर पड़ी उनके मंदिर पे, जिहां वहाँ पर गणपदी पपा करते हैं, सभी महमानों का स्वागत, और सुबह सुबह गुन-गुन चलाती हैं, पपा के लिए ये दिया, और साथ-साथ लेती हैं भगवान का अशिरव गुन-गुन मुंबई में अपनी पती अपनी बेटी के साथ रहती है, लेकिन उन्हें घर साजाने का इतना शौक है, कि क्या कहें, जड़ा देखिये उनका घर, हर जगह गुन-गुन के गुणों की शाप नजर आती है, लेकिन सबसे खास है उनकी ये बैलकनी, जहाँ पर म As you can see, this is my house, these are my horses, I have a lot of things like you can see, I don't like a house like a hotel, I like it comfortable So things like this, I have a sofa, open the recliner and there is TV, we watch Netflix here, this is my living area, this is my balcony and there is a lot of rain as you can see and come I'll show you The view is very nice, down So this is the whole podhooka shop? This is all mine, if there is a lot of rain, we will put candles on it sometimes Yes, I have a lot of plants, this is the whole gardening, I have done it myself, I have done it in time to time, mix it, fertilizer and sprays, so I always do it myself And my husband also likes it, so he always touch my plants, he always touch my plants And I like standing here also, because here is a lot of greenery, so yeah, this is one of the best places of my house Bhai, monsoon का मौसम उपर बैलकनी पर ये खुबसूरत सा गाटन, ऐसे में दिल तो पावरा हो ही जाएगा और देखिए कैसे गुन-गुनिस इस monsoon के मौसम में पावरी हो रही है और गा रही है अपने फेवरेट गाने कहना के रुत जवा है और हम तरस रहे हैं काली घटा के साए बिरहन को डस रहे हैं डर है नमार डाले सावन का क्या ठेकाना सावन का क्या ठेकाना मौसम है आशिकाना ए दिल कही से उनको ऐसे में धूंडलाना भाई अब जरा लेते हैं गुन-गुन के इस हरे भरे घर का टूर हर चीज को उन्होंने अपने हाथों से चुना है उनके घर का धीम है गोल्डन और वुड क्योंकि हर चीज में या तो गोल्ड है या फूड है तो लेते हैं घर का टूर मैं आठ कर रहा था तो आप देख रहा था तो आप देख सकते हो इसको अच्छान करती हूं मैं शाम के ताइम पर यह लाइट यह एक बाल्कोनी में एक लड़ी है अगर आपको दिख रही होगी यह और दिस थिंग यह भी भी जल रहा है और चटे-चटे दो-चार उपर और लाइट्स है तो यह सारी लाइट्स में रात को ओन करती हूँ यह जलती हूँ यह जलती हूँ 아 यह एक कंडल यह कंडल जलती हू और यह लाइक खाकर आप Gasnova मॽंव कि लौवरां वाइन पाटन में टाम डाइन्स घबल है आपको जी महिंद पढके हूँ Lee आपको अपना फेवरिट ग्लास दिखाती हूं, ये मेरा फेवरिट ग्लास है, ये एक छोट असा एरिया है, इसमें मैं अपनी जूलरी जगती हूं, जो मैं चोटी मोटी नहीं है, ये वन I was doing show buddha, तब मुझे ये गिफ्ट में दिया था, इwn अपन ये फ्रेग्रेंस है, ये मचे बहुत पसंद सेवेड्रू अपने एंड़ ये विफेशन मा शनकत पर सेवें दो में ये एक फोट्राइब्राइब्र में,osis थेवरिट है.la लेदर को महा रखना कराब हजाएंके and that's it I like the painting it's very simple and colourful I like colours and this is my husband finally husband can you see us? so these are two photographs this is my watch here is golden and wood I love this piece I will show you जाओ जाओ गुल्गुल का bedroom तो आपने देख लिया लेकिन आप चलते हैं उनकी bedroom की balcony में लहाँ पर वो गाने गाती है याए सोजीया में समाएं गयो रे के मैं तनमन की सुधबुद्गवा बैटी हर आहट पे समझी वो आएं गयो रे जट खूंगट में मुखड़ा चुपा बैठी वियाए सोजीया में समाएं गयो रे लग जागले के पर ये हसी रात हो न हो शाय फिर इस जनम में मुलाकत हो न हो लग जागले से जागले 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 तो मैं तो नहीं सीख पाई पर मेरी बेटी सीखती है और कभी-कभी जो वह घर पर नहीं होती है तो मैं चुपके से उसका गिटार उठाके कुछ ट्राइ कर लेती हूँ भाई भाई गुन-गुन अभी निति रोने के साथ आरे एक टालेंटेर मा भी है लेकिन साथ-साथ खुद का ख्याल भी रखते हैं भाई सुभा सुभा शुबा शिषे के सामने तयार व्यार होना उन्हें बहुत पसंद है लखनाव से मुंबई तो मैं शादी के बाद आई मेरे हस्बन और मेरा लव मैरेज है वह भी लखनाव से हैं और वो यहां पोस्टिट थे तो मैं यहां पर आई और by chance मुझे किसी ने suggest कि कि तुम क्यों नहीं try करती हो Bombay तो it's about industry only तो मैं यूही एक दिन audition दे आई कहीं जाकर और मुझे अच्छा response मिला हला कि मैंने वो शो नहीं किया क्योंकि उसकी शूटिंग बाहर थी और that time I was married also और मेरी बेटी भी थी So, usually लोग काड़िये तो सीचाने के बाश शागी और बचे क्योंकि मैंने आपको बोला मेरा ऐसा कोई dream नहीं था कि मैं actor बनू It happened by chance तो that time मेरी बेटी 12 साल की थी जब मैंने पहला audition दिया वो भी किसी के कहने पे मेरे जो नेबर थे audition के लिए जा रही थी And she asked me कि चलो चलो आप भी दियो And I was like ठीग ए घर का सूट पहन के थोड़ा जो घर पे See, professional makeup अलग होता है आज मुझे पता लेकिन उसके बाद मैंने एक दो audition दिये और मेरा लक अच्छा रहा और मुझे बहुत जल्दी मेरा पहला शो मिल गया जो की Colors चैनल पे था बंधन साथ जन्मों का और उसके बाद वो जाती है morning walk पे So guys, I'm ready for the workout जैसा कि आप सब को पता है कि भले आप actor हो या ना हो आपको fit रहना बहुत जरूरी है So चलिए, अब करते हैं थोड़ा workout Now workout के लिए मैं नीचे जाओंगी मैं आपको अभी अभी अपनी building दिखाती हूं बहुत greenery है, बहुत peaceful है So sometimes I do workout means gym Sometimes I do yoga, sometimes I do swimming and there are many sports activities also which I love doing So let's see what we do सीधा चलते हैं उनके garden में चाहां वो करती है morning walk वैसे गुन-गुन को देखकर पता नहीं चलता कि उनकी एक बेटी भी है और इसके लिए वो खुद को fit रखने के लिए करती है yoga आगे हैं वहाँ जहां मैं रोज करती हूं अपना yoga आईए तो अब हम सब ऊपर चलते हैं मैं फ्रेश हो जाती हूं और कुछ खाते हैं क्योंकि आफ्टर जिम बहुत भूख लगती है बहुत भूख लगती मुझे चलत चलत तो गाईज मैं quickly change करके आती हूं फिर हम खाते हैं और बनाते हैं पोहे भाई गुन-गुन को वाक आउट हो गया आप गुन-गुन और नहाद होकर फ्रेश होकर वो देखिये कैसे रोजा की मधू बन गई और अपना मॉनिंग डान्स कर डाना करता दो नहाद काहा हूं युन झाल करता है प्राइब इह प्राइब करता दो कर दो कर दो कर दो कर दो गया पोहे मेरे लॉल में लोगे शॉय को कर दो आप आम बनाति है अब चलते हैं गोण नाश्ता बनानेवाली है और भू है पोहा तो सबसे पहले हमने लिए और फ्राई पैल और यह तो हम सबसे पहले जलाएंगे गास और इसमें डालेंगे छल्दी recordings तो यह अनियन हन्सिंगा गाएं सबसे पहले हम डालेंगे इसमें राई जब ये क्यारमल कलर के हो जाएंगे तब हम इस पर डालेंगे पोहे तो जब तक हमारे प्यास ब्राउन हो रहे हैं पोहे दोलेते हैं पोही ! कुछ लोग पोही को भीगा के रखते हैं पर मैं उन्हें नहीं भीगाती हूँ क्योंकि भीगाने से वह जादा गीलろ हो जाते हैं तो जह तो मुझे बनाना में उसी वाट उसी वट वक को दो लेती हarézuf तो ये पोहे धुल गया हैं, अब मैं इसमें से पानी अच्छे से निकाल दूँगी और इनको साइड में दूँगी मूफली मैंने थोड़े से रोस्ट किया है, माइक्रोवेव में, अब मैं इसे थोड़ा कूट लूगा अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी हल्दी, और जरा सी लाल मिर्च, वैसे लोग पसंद नहीं करते हैं, पर मुझे पसंदे हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि मसाला भुन जाए, और अब इसमें डालेंगे हल्के से कुटे हुए मूफली के दानी मौफली के स glare भुन जाए, द्च है क्याल, कुटे है मौफली कर्ड़ा भुन जाती है, अब मैं इसमें अढ़े्टिय दानीय धिंगी, ताकि इसका कलर बहुत सुंदर दिखे, गैस हमद बंकर देते हैं, और यसके ऊपर डालते हैं धनिया, और इसको कर लेते हैं मिक्स, तो इससे अच्छा फ्रेगी इनसा है ये ये रेडी अब गुन-गुन खाएंगे अपने हाथों से पने विये मसालिदार पोहे वही दिन की इससे बहतर शुरुवात हो सकती है क्या बहला पोहा रेडी है और अब मैं इसे खाके बताओंगे कि कैसा बनाए है अब मिलते हैं गुन-गुन की बेटी परी से जिहां उनकी बड़ी सी बेटी है जो बहुत अच्छा किटार बिचाती है और ये दोनों मा बेटी कम सहे लिया जादा है तो चलिये मिलते हैं गुन-गुन की बेटी से और जानते हैं मा बेटी की केमेस्ट्री That's Pari, that's my daughter. Say hi Pari. Hi. You like Mama as an actor? Yes. कौन सा शो देखाया अपने ममा का? मैने बुद्धा देखा था, लाश बास बाक में देखिया. बुद्धा देखा था, क्योंकि स्टाइब मेरे फादर आएवे थे और बुद्धा बुद्धान करके बैच जाते थे. So, Pari देखती थी. मैं सोड़ी बाद एपिसोड. Krishnah के भी देखे हैं. जब नानी या दादी आके थी विचराती है, तो वो देख लेती है. So, you like me as an actor? Yes. वैसी रियर लाइफ में गुन-गुन की बेटी परी, उनके गिटार टीचर है. और आज देखी बेटी का गिटार देखकर कैसी प्राउड मदर बन गई. I love you too. She's very tall, so I can't even kiss her. तो गुन-गुन मिसाल है उन शादिश्दर रेलीस के लिए, जो सुचती हैं कि शादि के बाद फुल स्टॉप लग गया. देखे गुन-गुन को शादि के बाद कैसी वो अभिनेत्री बनी, और आज मा होने के साथ-साथ घर का ध्यान रखती है, और साथ-साथ सीरियल्स की शूटिंग करती है. और आज का दिन बहुत अच्छा गया, बहुत मजा आया, शूटि तुम्हारे साथ, हमने खाया, पिया, पोहे बनाए, डांस किया, वकाउट किया, सब कुछ की और फाइनली फ्रेश हों के बैठे हैं. और आज हमारे इस डे आउट में हमने गुन-गुन के इसी पहले को दिखाने की कोशिश की है. तो सास बहु और बेटियां मैं आपको थैंक्स बोलना चाहती हूँ कि आज आप मेरे घर आये, मेरे साथ पूरा दिन बिताया और मेरी कुछ उन चीजों को कैप्चुर किया, जो आज से पहले किसी ने नहीं देखी है. So, thank you very much and all the very best. तो उमीद है गुन-गुन के साथ पूरा दिन बिताकर आपको इस मा, अभिनेतरी, होम-मेकर और एक बीवी के बारे में चोटी-चोटी अंजानी बाते पता चली होंगी, जो आपको बताता है सिर्फ और सास पहू और पेटिया. मैं भी आपको बाई बोलती हूँ और मैं भी आपसे विदा लेती हूँ. बाई-बाई! हो मैं से शुती बजाता है किसाथ, आश्टग बिरो!